आज कुछ पुराने बर्तन को नया लुक देने की कोशिश मैं कर रही हूँ। हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है मेरी एक नई वीडियो में। तो सभी के घरों में आजकल नॉन स्टिक के सामान मिल ही जाएगा आप लोगों को। तो ये है नॉन स्टिक का तावा जिसमें हम लोग डोसा बनाते हैं। तो कुछ दिन यूज करने के बाद चार साल पाँच साल में ख़राब ही हो जाता है। अधिकांश सभी के घर में यूज होता है इस तावे का। और एक्लेरिक का कलर्स ली हूँ। तो बने रहें आप लोग वीडियो में और देखें कि मैं क्या बनाती हूँ। वीडियो देखने से पहले अगर मेरे चैनल पर आप लोग नए हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दे प्लीज़। कलर्स आपके चॉइस पर निर्भर करता है कि आप कौन सा कलर चूज कर रहे हैं। मैं रेड और येलो का कॉम्बिनेशन से एक कलर बना लेती हूँ। दोनों कलर को मिक्स करने के बाद ये ऑरेंज कलर का कलर आ रहा है। देखिए वीडियो में इस तरह से कलर आया है। तो मैं इसी कलर से इसको मैं पेंट करने वाली हूँ। कोई भी ब्रश ले लें आप लोग, मैं तो नॉर्मल ब्रश से पेंट कर रही हूँ। आपका जो फेवरेट कलर हो, या रेड या ग्रीन या येलो, कोई भी उस कलर से आप कलर कर लें। बहुत से सामान या वस्तुएँ हमारे घर में, किचन में पड़ा रहता है और दीपावली के सफाई में हम कबाड़ वाले को दे देते हैं, निकाल देते हैं। तो अगर आप कबाड़ वाले को देने से पहले देखें कि अगर हम इसका क्या रीयूज कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो आप करें। जैसे डब्बे सब भी किचन से पुराने बहुत निकलते हैं, उसका आप प्लांटर के रूप में यूज कर सकते हैं। डब्बे को भी आप पेंट कर लें और अपने मन से कुछ भी उसमें डिज़ाइन बना दें। बहुत सारा डिज़ाइन यूट्यूब पर भी पड़ा हुआ है, आप देख के कुछ भी बना सकते हैं। तो देखिए अब मेरा पेंट हो चुका है।
अगर सिंगल कोड में आपका कलर सही से नहीं आ रहा है तो आप डबल या ट्रिपल भी कोड करें पेंट का। तो एक दिन सूखने के बाद फिर मैं स्केल से माप लेती हूँ, या स्केल से या टेप से, जो भी हो आपके पास, उससे आप सेंटर बना लें। अब मैं डिवाइडर के सहायते से एक सर्कल बना लेती हूँ। इस तरह से देखिए, मैं सेंटर में रख के सर्किल बनाने के बाद अब मैं इसे पेंट कर लेती हूँ। तो इसमें मैं ग्रीन कलर का पेंट कर रही हूँ। मैं किनारा प्लेन बना रही हूँ। अगर आप डिज़ाइन देना चाहें तो आप ट्रायंगल के भी डिज़ाइन दे सकते हैं आप, या कोई और भी डिज़ाइन आप दे सकते हैं। तो पेंट करने के बाद और एक दिन सूखने के बाद का रिजल्ट मैं दिखा रही हूँ। ग्रीन कलर भी मैं डबल कोट लगाई हूँ इस पर। ब्लैक कलर से एक लाइन भी बीच में मैं डाली हूँ और इसके बाद सूख जाने के बाद मैं इस पर ईयरबड से कुछ छोटा मोटा डिज़ाइन डाल दूँगी। ग्रीन कलर पर मैं रेड कलर का डॉट डॉट डाली हूँ, देखिए वीडियो में। और इसके बीच बीच में भी मैं येलो कलर का डॉट डाल रही हूँ। अपने क्रिएटिव से कुछ हल्का फुल्का पेंटिंग मैं कर लेती हूँ। मैं कोई कोर्स वगैरह नहीं करी हूँ। छोटा मोटा घरेलू काम के लिए तो सभी अपने घर में पेंट कर लेते हैं। इस तरह से गार्डन के लिए भी कर सकते हैं आप, या घरेलू सामान के लिए भी कर सकते हैं। मैं पैन को पेंट कर चुकी हूँ। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। पुराना कबाड़ से फेंका हुआ सामान को पेंट करने पर कितना सुंदर दिख रहा है। बीच थोड़ा खाली खाली लग रहा है, इसलिए बीच में भी कुछ हल्का फुल्का ड्राइंग बना के मैं इसे पेंट कर लूँ। पेंटिंग करना फ्रेंड एकदम आसान है। आप पहले ड्राइंग बना लें, फिर पेंट करें। इस तरह रीयूज करके मैं एक फ्लावर पॉट स्टैंड मैं बनाई अपने गार्डन के लिए। तो देखिए कितना प्यारा ये लग रहा है।
कबाड़ में देने से पहले देखें कि अगर कुछ इसका यूज़ हो सके तो इसको मैं यूज़ कर लूँ। देखिए इस तरह अब इस पैन का मैं हैंडल 90 डिग्री पर मोड़ दूँगी। देखिए इस तरह से मैं और थोड़ा सा और मोड़ूँगी इस तरह से। अब इसे मैं एक दीवार में जहाँ मैं गार्डन बनाई हूँ वहाँ पर इसे एक कील के सहायते से सेट कर लूँगी। देखिए इस तरह से मैं सेट कर लेती हूँ इसे।
देखिए इस तरह मैं अब सेट कर ली हूँ दीवार में। इसे मैं शो पीस के तरह भी हैंग कर सकते हैं। केवल इसका जो मैं हैंडल फोल्ड करी उसको सीधा रखना है और अलग ड्राइंग भी बना के आप कहीं भी शो पीस के तरह या तो गार्डन एरिया में या ड्राइंग रूम में कहीं भी आप सेट कर ले। कप भी मेरी पुरानी कप है जिसे मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो इसी में मैं सो प्लांट लगा के इस तरह से पॉट बना ली हूँ। देखिए एक सिंगोनियम का और एक स्पाइडर प्लांट दोनों को मैं लगाई हूँ पानी में डाल के और इस तरह इस स्टैंड पर मैं देखिए रखी हूँ और हैंडल भी मैं पेंट कर दी हूँ इस तरह से।